हेलो एवरीवन, मैं हूँ RUCHI और DoitwithRuchi में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Apple kheer, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। आप इसको व्रत में भी बना करके खा सकते हैं। तो फिर आइए देखते हैं कि कैसे बनती है Apple kheer. खीर बनाने के लिए मैंने दो ग्लास दूध लिया है। सबसे पहले दूध को बॉईल होने के लिए हम रख देंगे, गैस ऑन कर देंगे और इसको बॉईल होने के लिए रख देंगे। तब तक ये बॉईल हो रहा है दूध, तब तक हम अपना एप्पल छील लेंगे और इसको ग्रेट कर लेंगे। मैं एक एप्पल की खीर बना रही हूँ, इसको छील लिया है। अब इसको हम ग्रेट कर लेंगे। अपना ग्रेट कर लिया है, अब इसको हम पकाएंगे। एक साइड हम अपना दूध भी चेक कर लेंगे। दूध को हमें इतना पकाना है कि ये दो गिलास था और इसका एक गिलास दूध रह जाए, तब तक हमें इसको लगातार चलाते हुए पकाना है। बीच-बीच में हम चलाते जाएंगे। और हमने एक पैन रख दिया है, इसमें हम अपना ग्रेट किया हुआ एप्पल डाल देंगे और इसको हम इसका कलर चेंज होने तक पकाएंगे, जब तक इसमें ये पानी है ये पूरा पानी जब सूख जाएगा। और इसको चलाते हुए हम इसको पका लेंगे। बस अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी मैंने यहाँ पर आधी कटोरी ली है। अगर आप कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो चीनी की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं। अब हमें इसको चीनी इसमें मिल जाएगी अच्छी तरीके से, तब तक हमें इसको पकाना है। दो से तीन मिनट लगेंगे इसको पकने में। दूसरी तरफ हम अपना दूध भी चेक कर लेते हैं, चलाते रहेंगे बीच बीच में, जिससे कि तले में लगे नहीं। एप्पल को पका के दूध में इसलिए डालते हैं क्योंकि अगर हम बिना पकाए एप्पल को दूध में डाल देंगे तो दूध फट सकता है, क्योंकि एप्पल में कुछ एसिड्स होते हैं जो दूध को फाड़ देते हैं। हमारा पक चुका है, इसमें चीनी काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब दूध चेक कर लेते हैं, दूध भी हमारा बिल्कुल तैयार है। लगभग एक गिलास दूध बचा है, दो गिलास हमने रखा था। काफ़ी अच्छे से दूध भी पक चुका है। अब इसमें हम अपना जो एप्पल का हमने मिक्सचर तैयार किया था वो हम इसमें दूध में डाल देंगे। इसको दो से तीन मिनट तक पकाना है हमें इसी तरीके से चलाते हुए। अब हम इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। मैंने आठ दस किशमिश ली हैं, ये डाल देंगे। दो तीन बादाम हैं, इनको बारीक कट कर लिया था हमने, ये डाल देंगे। दो तीन काजू हैं, इनको भी बारीक कट कर लिया था। और इसको दो से तीन मिनट तक हम और पकाएंगे। Apple kheer हमारी बिल्कुल बन करके तैयार है। बस इसमें हम इलायची पाउडर डाल देंगे और इसको मिला देंगे। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसको एक बोल में निकाल लेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस।